मुम्बरा शील फाटा पर कल रात में एक कैंटेनर पलड गया गनीमत रही कि इस कैंटेनर के चपेट में कोई और गाड़ी या कोई वेक्ति नहीं आया वरना उसकी भी जान जा सकती थी हलाकि सहायक ड्राइवर घायल हुआ है आपको बता दे ये हाथसा रात करीब 12 बजे के आसपास में शील फाटा पर हुआ है बताया जा रहा है कि कैंटेनर इन दोर से लोड होकर वाशी के लिए जा रहा था मगर मुम्रा शील फाटा पर तर्ल लेते समय ड्राइवर का संतुलन बिगड़ा और कैंटेनर पलट गया मौके पर ट्राफिक बिभा के कर्मचारी भी पहुँच गया मगर हाथसे के बाद ड्राइवर फरार हो गया वहीं जो सहायक ड्राइवर अंकित राज गौड पर वो घायल हुआ है जिसे इलाज के लिए इस्पताल भेजा गया है सहायक ड्राइवर अंकित गौड ने हाथसे को लेकर क्या जानकारी दी है आप भी सुने गाड़ी दर्जी आा रहे थे कोई गाड़ी आके इसे पलटई हो गई? ड्राइबर कहा है? कीसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ है किसी को? सिर्फ आपको चोट लगी है मेरा मुबाइल है जारी मेही मुबाइल है तर्शिमाद को लेकर चले हैं को फुरी बात को नहीं है